Hello students, welcome back to online classes. हमने इकोनॉमिक्स में देखा था कि भाई इकोनॉमिक डेवलपमेंट किसे कहते हैं, इकोनॉमिक प्रोग्रेस किस तरह से होता है। साथ ही साथ हमने देखी थी कि भाई इंडिया में 1991 में कुछ पॉलिसीज़ अप्लाई की गई जिसमें हम चाहते थे कि भाई हमारे जो प्रॉब्लम्स है, इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स और चैलेंजेस, उसे दूर किया जाए। वो दो मेन प्रॉब्लम है हमारे Poverty और Unemployment. तो इस चैप्टर में हम इस दो टॉपिक के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं हमारा टॉपिक Poverty के बारे में। Poverty यानी कि हम सिंपल वर्ड्स में ऐसा बोल सकते हैं कि जिनकी बेसिक नीड्स जो है वो फुलफिल नहीं होती, तो ऐसे सारे पर्सन बोले जाएंगे पुअर। और इसी अगर हम इकोनॉमिक की लैंग्वेज में बोलना चाहिए तो ऐसा बोलेंगे कि जो पर्सन डिप्राइव्ड है उनकी बेसिक नेसेसिटी यानी कि फूड, शेल्टर, क्लोथ, एजुकेशन और हेल्थ सर्विसेज, ये सारी चीज़ें अगर उन्हें नहीं मिलती तो ऐसी सिचुएशन में जो लोग रहते हैं उस कंडीशन को बोला जाता है कॉम्प्रिहेंसिव Poverty. और जो पर्सन इस सिचुएशन में रहते हैं वो पर्सन है पुअर। तो यहाँ पर दो कॉन्सेप्ट क्लियर हुए कि भाई कॉम्प्रिहेंसिव Poverty क्या है, तो यानी कि ऐसी सिचुएशन जहाँ पर उन लोगों को बेसिक नेसेसिटी जो है वो रोटी, कपड़ा, मकान वो नहीं मिलता और वो पर्सन जो इस कंडीशन में है उसे बोला जाता है पुअर। तो ये दोनों कॉन्सेप्ट डिफरेंट है, हमें इस तरह से उसे लिखना है। तो ध्यान रखना है कि हमें कौन सा क्वेश्चन पूछा गया है। अगर पुअर के बारे में पूछा गया तो पूरी डेफिनेशन लिखनी है और कॉम्प्रिहेंसिव Poverty के बारे में पूछा गया है तो सिर्फ और सिर्फ वो कंडीशन के बारे में लिखना है जहां उन्हें बेसिक नेसेसिटी नहीं मिलती। अब आगे बात करते हैं कि भाई इंडिया के ये मेन दो प्रॉब्लम्स है, Poverty और Unemployment. तो Poverty जो है उसे बोला जाता है the lowest level of life, यानी कि जो सबसे कम इनकम है उन लोगों की, ऐसे लोगों की कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स। तो यहाँ पर हमें ये टॉपिक दिया गया है characteristics of people living Belove Poverty line, यानी कि BPL के अंडर जो लोग रहते हैं उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है। तो हमें सिंपल ही देखना है कि भाई पुअर पर्सन्स जो होते हैं उनकी क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होती है। तो पहली कैरेक्टरिस्टिक ये है कि भाई उन लोगों को जो एरिया वो जहाँ रहते हैं वो कैसा होता है, एकदम गंदा होता है, शेबी एरिया होता है। तो वहाँ पर वो लोग रहते हैं, उन्हें दो टाइम का खाना नहीं मिल सकता, they are illiterate, और उन्हें जो बेसिक नेसेसिटी मिलनी चाहिए वो नहीं मिलती। जो हमने ऑलरेडी डेफिनेशन में लिखा था वो भी यहाँ पर एक पॉइंट मेजर यहाँ पर मेंशन करना है। फिर उसके बाद हमें बताना है कि भाई ये लोग जो है वो एवरेज लाइफ स्पान होता है कि जितने साल लोग जी सकते हैं, जिन्हें सारी फैसिलिटीज़ अच्छी तरह से मिलती है। बट जो Belove Poverty line है वो पर्सन के लाइफ स्पान जो है वो कैसा होता है, कम होता है कंपेरेटिवली बाकी के हेल्दी लोगों से। तो ये कैरेक्टरिस्टिक्स हो गई Belove Poverty line के। अब आगे बढ़ते हैं, एक और मेन कॉन्सेप्ट है अंत्योदय फैमिलीज। तो अंत्योदय फैमिलीज यानी कि ऐसी सारी पुअर फैमिलीज जिनकी इनकम जो है वो बहुत ही कम होती है और ऐसी कम इनकम वाले जो फैमिली है उन्हें कंसीडर किया जाता है अंत्योदय फैमिली में।
ये Poverty किस तरह से मेजर होती है, तो टाइम के हिसाब से वो उसका जो कॉन्सेप्ट है वो चेंज होता रहता है, लोकेशन के हिसाब से चेंज होता है और सर्कमस्टेंसेस के हिसाब से भी इसकी जो डेफिनेशन है वो धीरे-धीरे चेंज होती रहती है। जो डब्ल्यू एच ओ के डायरेक्टर थे उन्होंने ये कॉन्सेप्ट लाया था कि भाई Poverty जो है वो कहाँ से, मतलब उसके सारे जो कॉन्सेप्ट्स है वो उन्होंने समझाए थे और किस हिसाब से मेजर किया जाता है कि पुअर वो अर्बन पुअर है, रूरल पुअर है, या फिर वो एब्सोल्यूट पुअर है, या फिर रिलेटिव पुअर है, ये सारे कॉन्सेप्ट उन्होंने हमें दिए थे। उस हिसाब से फिर आ, हमने देखा और एनालिसिस किया कि भाई इंडिया में किस तरह की Poverty ज़्यादा है। तो नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है वो है मेजरमेंट ऑफ Poverty. तो मेजरमेंट ऑफ Poverty, Poverty को मेजर करने के लिए दो मेन टॉपिक है, on the basis of expenditure और on the basis of total income of a family. यानी कि फैमिली यहाँ पर फाइव मेंबर्स की फैमिली को कंसिडर किया जाता है। तो एक्सपेंस वो किस तरह से करते हैं, उनकी जो इनकम है उसके सामने उनके एक्सपेंस किस तरह से है, उसके ऊपर से डिसाइड किया जाता है कि भाई वो पुअर है या नहीं। और जबकि यहाँ पर जो सेकंड पॉइंट है, यहाँ पर मेजर किया जाता है कि उनकी पर कैपिटा इनकम किस तरह से है और उसके हिसाब से वो पुअर में आते हैं या फिर रिच में आते हैं। तो इस तरह से क्लासीफाई किया जाता है। जहाँ पर दो मेन कॉन्सेप्ट है, एक है एब्सोल्यूट Poverty और दूसरा है रिलेटिव Poverty. एब्सोल्यूट Poverty का कॉन्सेप्ट बहुत ही ईजी है। यहाँ पर हमें वो कंप्रहेंसिव Poverty वाली ही डेफिनेशन लिख देनी है कि भाई जिन लोगों को बेसिक नेसेसिटी नहीं मिलती, यानी कि रोटी, कपड़ा और मकान। तो ये एक मूवी भी है, उस हिसाब से आप याद भी रख सकते हो। तो यहाँ पर है फूड, रोटी यानी फूड, फिर मकान यानी शेल्टर और कपड़ा यानी क्लोथ। तो ये तीनों चीज़ें और साथ ही साथ एजुकेशन भी ज़रूरी है और साथ ही साथ हेल्थ सर्विसेज भी। तो ये सारी सर्विसेज जिन लोगों को नहीं मिलती वो सारे बोले जाते हैं एब्सोल्यूट Poverty उन कंडीशन को। अब रिलेटिव Poverty जो है वो हमें नाम से पता चलता है कि वो किसी से रिलेट करती होगी, राइट। तो यहाँ पर कंपैरिजन किया जाता है कुछ इनकम ग्रुप के लोगों का कि जहाँ पर वो दिखाएंगे कि किस तरह से पुअर है। सपोज यहाँ पर हम एग्जांपल लेते हैं कि ए की इनकम है टेन थाउजेंड, बी की इनकम है ट्वेंटी थाउजेंड और सी जो है उसकी इनकम है थर्टी थाउजेंड। तो यहाँ पर इन तीनों के बीच में कंपैरिजन की जाएगी। तो देखिए आप के देखोगे तो ए के बी के सामने ए की इनकम जो है वो कम है, यानी कि बी जो है वो रिच है और बी के सामने ए क्या हो गया, पुअर। अब सी के साथ कंपैरिजन करने जाओ तो बी तो पहले रिच था, हमने ए से कंपेयर किया तब, अब सी के सामने उसकी कंपैरिजन करें तो वो क्या हो गया, पुअर हो गया। अब सी के सामने दोनों की कंपैरिजन करते हैं तो ए और बी दोनों पुअर हो गए। तो इसी तरह से रिलेटिव Poverty फाइंड की जाती है कि भाई इनकम ग्रुप के हिसाब से डिवाइड किए जाते हैं और फिर उनमें से कौन पुअर है वो देखा जाता है।
फिर एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है Poverty इन इंडिया, जहाँ पर हमें दिया गया है परसेंटेज वाइज के कौन से ईयर में कितनी Poverty थी। तो 2009-10 में यूएनडीपी के रिपोर्ट के हिसाब से हमारे यहाँ इंडिया में 29.8% लोग जो है वो लोग पुअर थे। जब फिर उसके बाद हमने कुछ पॉलिसीज़ अप्लाई की, स्ट्रेटजीज बनाई, उसके बाद जो 2011-12 में थोड़े कम हुए पुअर परसेंटेज जो थे 21.92 परसेंटेज, यानी कि टोटल हमारे जो पॉपुलेशन है उसमें से 26.93 करोड़ पीपल तो अभी भी Belove Poverty line है, यानी कि वो लोग उनकी बेसिक नेसेसिटी से अभी भी डिप्राइव्ड है। ये पर्सन जो पुअर है उन्हें भी दो टाइप में क्लासिफाइड किया जाता है कि भाई वो रूरल पुअर है या अर्बन पुअर है। तो ये जो हमें यहाँ पर नंबर्स दिए गए उसका डिस्ट्रीब्यूशन इस तरह से हुआ कि भाई 21.65 करोड़ पीपल जो थे वो रूरल पुअर थे, जबकि 5.28 करोड़ पर्सन जो है वो थे अर्बन पुअर। तो यहाँ पर हम नंबर्स के हिसाब से ऐसा बोल सकते हैं कि भाई रूरल एरिया में ज़्यादा पुअर लोग रहते हैं। तो वहाँ पर Poverty मेजर करने के लिए क्या दिया गया है, तो यहाँ पर इनकम दी गई है कि भाई ये लोग जो है <coughs> एट सॉरी इनकम नहीं एक्सपेंस दिया गया है। तो यहाँ पर है कि कोई एक पर्सन अगर 816 रुपीज़ एक्सपेंस कर सकता है पर मंथ, तो हमने यहाँ पर बताया था कि 5 मेंबर्स की फैमिली होती है, तो उस हिसाब से कंसिडर किया जाए तो वो 4080 रुपीज़ एक्सपेंस कर सकता है। अगर पर मंथ में वो इतना एक्सपेंस कर सकता है तो वो पुअर नहीं है। अगर इससे कम है उसका एक्सपेंस और वो एक्सपेंस इतना इससे कम कर सकता है तो फिर वो पुअर है ऐसा बोला जाएगा। फिर अर्बन में है ये लिमिट दी गई है थाउजेंड रुपीज़ तक और फाइव मेंबर्स यानी कि फाइव थाउजेंड तक। तो इतना एक्सपेंस अगर वो कर सकते हैं, उनकी इनकम उससे ज़्यादा है तो यानी कि वो पुअर नहीं है, पर इससे कम है तो ये लोग पुअर में कंसिडर किए जाएंगे। <coughs> रूरल पुअर में कौन से लोग आ सकते हैं, तो जो फार्मर्स है उनके पास लैंड नहीं है और फिर वो फार्म में काम कर रहे हैं, या फिर वहाँ के बेगर्स जो है वो सारे रूरल एरिया में रहने वाले लोग कंसीडर किए जाएंगे एज ए रूरल पुअर। और अर्बन पुअर में कंसीडर किए जाते हैं जो रिक्शा चलाते हैं, जिनकी इनकम कम है वो सारे। फिर आपने देखा होगा कि होटल और रेस्टोरेंट्स में जो छोटे छोटे बच्चे काम करते हैं जिसको आप छोटू छोटू करके बुलाते हैं, तो they are also consider as a urban poor. Okay, अब टॉपिक लेते हैं आगे रीजंस फॉर Poverty. तो रीजंस क्या है भाई, इंडिया में इतनी Poverty क्यों बढ़ रही है, तो उसके रीजंस को हमने क्लासिफाइड किया है इस तरह से कि कुछ इकोनॉमिक रीजंस है, कुछ सोशल रीजंस है, कुछ रूरल Poverty के हिसाब से Poverty बढ़ती जा रही है, हिस्टोरिकल रीजंस और अदर रीजंस। तो पढ़ते हैं इकोनॉमिक रीज़न में क्या होगा कि भाई हमारे यहाँ पर इकोनॉमिक पॉलिसीज़ अप्लाई की गई थी, जो हमने देखा था लास्ट चैप्टर में कि जहाँ पर हमारे लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन का मेन एम क्या था कि भाई हम Poverty रिड्यूस करें, बट अनफॉर्चुनेटली वो सारी पॉलिसीज़ अप्लाई जब की गई तो क्या हुआ कि जो बिग इंडस्ट्रीज़ थी उन्हें, यानी कि लार्ज स्केल इंडस्ट्री को उसका ज़्यादा बेनिफिट मिला, जबकि स्मॉल स्केल इंडस्ट्री को उसका बेनिफिट नहीं मिला। तो उस हिसाब से ये सारी पॉलिसीज़ की वजह से भी क्या हुआ कि पुअर Poverty जो है वो बढ़ती गई। अब लार्ज स्केल इंडस्ट्री को तो बेनिफिट मिला, तो जो रिच पर्सन थे वो ज़्यादा रिच होते गए और जो पुअर थे वो ज़्यादा पुअर होते गए। तो इसीलिए इंडिया के बारे में भी ऐसा बोला जाता है कि रिच इंडिया में पुअर पर्सन रहते हैं। ये एक हमें पूछा जाता है गिव रीज़न में, तो यहाँ पर लिखना है कि भाई हमारे पास बहुत सारे अच्छी तरह से रिसोर्सेज तो है बट उसका डिस्ट्रीब्यूशन प्रॉपर नहीं होता, और that is why कि हमारे यहाँ पर जो रीच है वो ज़्यादा रीच होते जाते हैं, जो पुअर है वो ज़्यादा पुअर होते जाते हैं। तो ये हो गया इकोनॉमिक रीज़न। अब सोशल रीज़न में क्या होता है, हमारे यहाँ पर अब भी जितने भी एडवांस हो जाओ बट यहाँ पर जेंडर इनइक्वालिटी ज़्यादा देखने को मिलती है। तो यहाँ पर जो मेल पर है वो ज़्यादा जॉब के लिए जा सकते हैं, फीमेल के पास नॉलेज होने की वजह होता है फिर भी उन्हें उतनी अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिलती। तो कुछ ऐसी फैमिलीज़ है जहाँ पर मेल अभी नहीं जा सकते वर्क करने, तो फीमेल अगर वर्क करने जाती है तो उनकी गरीबी दूर हो सकती है, बट ऐसा नहीं होता। तो ये एक सोशल रीजन रीज़न है कि भाई Poverty बढ़ रही है इंडिया में। फिर है रूरल Poverty. तो रूरल Poverty में क्या होगा कि गांव में जो लोग रहते हैं, फार्मर्स हम बोलेंगे, तो ये फार्मर्स का अगर कोई नेचुरल कैलेमिटीज़ की वजह से उनके फार्म में कोई ऐसी घटना हो जाती है कि भाई उनकी इनकम जितनी होनी चाहिए उतनी इनकम उनकी होगी नहीं, वो फील्ड में कुछ नुकसान हो जाता है, तो इसकी वजह से उनकी इनकम कम हो गई और वो लोग आ जाएंगे Poverty के कॉन्सेप्ट में। फिर है हिस्टोरिकल रीजन। तो हम रीज़न हिस्टोरिकल रीज़न में ये आ सकता है कि भाई वॉर हो गई, तो आप देख सकते हो कि भाई हमारा इंडिया जो है वो पहले कितना रीच हुआ करता था, सोने की चिड़िया हमें बुलाया जाता था, बट अब हमारी कंडीशन क्या है कि भाई हम अभी डेवलपिंग नेशन है। तो उसके पीछे का रीज़न क्या है, तो हिस्टोरिकल रीज़न है कि हमारे पास जितनी भी वेल्थ थी वो सारी बाकी के ब्रिटिशर्स जो है वो यहाँ से ले गए, तो वो एक रीज़न है हिस्टोरिकल रीज़न कि हम लोग अभी पुअर है। फिर उसके बाद अदर रीज़न में हम ऐसा बोल सकते हैं कि भाई एजुकेशन उतना प्रॉपर दिया नहीं जाता जितना होना चाहिए, तो एजुकेशन पॉलिसीज़ प्रॉपर नहीं है, बा-, बाकी की जो प्लानिंग होनी चाहिए वो भी प्लानिंग प्रॉपर नहीं की जाती गवर्नमेंट के द्वारा, तो ये कुछ पॉलिसीज़ में डेफिशिएंसी रह जाती है, उसकी वजह से जितना हमारा डेवलपमेंट होना चाहिए उतना डेवलपमेंट नहीं होता, उतनी अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट नहीं होती कि भाई हमें उतना एम्प्लॉयमेंट मिले, एम्प्लॉयमेंट नहीं मिलता, इसीलिए फिर Poverty जो है वो धीरे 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 इंक्रीज होती जाती है। तो ये थे रीजंस Poverty के। <clears throat> अब देखते हैं कुछ स्ट्रेटेजी। तो इलेवेंथ प्लानिंग हमारी जब हुई, एवरी फाइव ईयर पर प्लानिंग होती है, जो मैंने आप लोगों को बताया था कि भाई उस प्लानिंग में कुछ टॉपिक्स लिए जाते हैं जिस पर गवर्नमेंट वर्क करती है। तो इलेवेंथ प्लानिंग जब हुई थी उस टाइम पर हमने ये लिया था कि भाई Poverty जो है उसे यहाँ इंडिया में से हटाना। तो हमारा ये था एम के 2030 तक Poverty को एकदम ही नाबूद कर देना, यहाँ से पूरी तरह से हटा देना। उसके लिए ये स्ट्रेटेजी बनाई गई थी जहाँ पर ऐसा सोचा गया था कि एग्रीकल्चर सेक्टर जो है उसे ज़्यादा से ज़्यादा इम्पोर्टेंस दिया जाए, क्योंकि एग्रीकल्चर सेक्टर में क्या होता है कि वहाँ पर एम्प्लॉयमेंट ज़्यादा रहती है। तो अब पर क्या हुआ है कि भाई जो इंडस्ट्रियल सेक्टर है वहाँ पर एम्प्लॉयमेंट ज़्यादा नहीं होता, क्योंकि वहाँ पर मशीनरी यूज़ होती है और जो लेबर कर सकते हैं, पांच लेबर मिलकर जो काम करते हैं वो एक मशीन कर लेता है, यानी कि चार लोग तो अनएम्प्लॉयड हो गए और अनएम्प्लॉयड क्या क्रिएट करता है, Poverty. तो अगर एग्रीकल्चर सेक्टर को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया जाए, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स जो है उसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया जाए, तो वहाँ पर एम्प्लॉयमेंट इंक्रीज़ हो सकता है और उसकी वजह से Poverty दूर की जाती है। और एग्रीकल्चर के रिलेटेड बाकी के जो <clears throat> वर्क है वो भी, उसे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंस देना चाहिए, यानी कि कैटल रेयरिंग है, एग्रो प्रोडक्ट्स जो है वो सारी। फिर उसके बाद सेकेंड है कि स्मॉल स्केल इंडस्ट्री को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देना, उसे डेवलप करना। तो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ भी इस तरह से हुई कि जहाँ पर इन्वेस्टमेंट कम करके लोग ज़्यादा से ज़्यादा अपॉर्चुनिटी क्रिएट कर सकते हैं। आप कोई भी एक स्मॉल स्केल इंडस्ट्री ले लीजिए, जहाँ पर अगर आ, हम ले लेते हैं कि अचार बनाने वाली इंडस्ट्री, ठीक है, तो वो घर पर बैठकर सारे लोग अचार बना सकते हैं। ऐसे तो कोई एक पर्सन इंडस्ट्री स्टार्ट करता है और उसी के साथ बा, बाकी के लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलती जाएगी, जितना लोग लोगों द्वारा काम किया जाएगा उतनी अपॉर्चुनिटी उन्हें मिलती जाएगी, उनकी इनकम इंक्रीज होती जाएगी और एट लास्ट क्या होगा कि Poverty जो है वो दूर की जाती है। <coughs> कुछ पॉलिसीज़ इस तरह से इंक्रीज़ करनी चाहिए जहाँ पर अभी तो आत्मनिर्भर है भारत हम देख रहे हैं, तो यहाँ पर क्या होता है कि लोगों को लोन दी जाती है कि वो अपना बिजनेस स्टार्ट कर सके। बिजनेस जब कोई भी बिजनेस स्टार्ट होता है तो वहाँ पर क्या होता है, उन्हें पहले इन्वेस्ट करना पड़ता है। तो गवर्नमेंट जो है ऐसी पॉलिसीज़ बनाती है कि वो इन्वेस्टमेंट के लिए उन्हें जो लोन चाहिए वो कम रेट पर देती है, ताकि वो लोग इन्वेस्ट करके अपनी नया कोई बिजनेस स्टार्ट कर सके और जो बिजनेस स्टार्ट करते हैं उसी से अपॉर्चुनिटी क्रिएट होती है एम्प्लॉयमेंट की। तो ये एक स्ट्रेटजी हो गई। जितना एजुकेशन ज़्यादा अच्छी तरह से दिया जाएगा, एजुकेशन पॉलिसी में सुधार होगा, उसी तरह से वो लोग एजुकेट होते जाएंगे और प्रैक्टिकल नॉलेज ज़्यादा मिलता जाएगा। हमारे यहाँ पर क्या होता है कि प्रैक्टिकल नॉलेज हमारे पास उतना रहता नहीं है, इसीलिए जब भी कहीं पर भी जॉब करने जाते हैं तो एक्सपीरियंस मांगते हैं कि भाई आपको पहले ये आना चाहिए, उसके बाद उसे ट्रेनिंग दी जाती है। तो ऑलरेडी उनके जो दो तीन महीने तो वेस्ट ही हो जाता है ट्रेनिंग और उसमें सब में। तो अगर आपके पास प्रैक्टिकल नॉलेज है तो आप अपना खुद का भी बिजनेस स्टार्ट कर सकते हो। तो इसी तरह से अगर एजुकेशन पॉलिसी में थोड़ा सुधार आ सके तो हम ये कर सकते हैं। फिर है एक Jan Dhan Yojna, जहाँ पर जो पुअर पर्सन है उन्हें कुछ इस तरह से पैसे दिए जाते हैं कि भाई मंथली उनके पास उनकी इनकम कम है तो उन्हें कुछ पैसे दिए जाएंगे गवर्नमेंट के थ्रू, ताकि वो लोग अपनी जो कंडीशन है उसे सुधार सके। तो ये थी स्ट्रेटेजी, हमने देखे रीज़न, साथ ही साथ Poverty के जो दो टाइप है वो यहाँ पर Belove Poverty line के कैरेक्टरिस्टिक्स भी हमने देखे, अंत्योदय फैमिली का कॉन्सेप्ट भी देखा, पुअर का कॉन्सेप्ट भी देखा। तो ये सारी बातें आप लोगों को एक बार देख लो आराम से, और फिर उसके बाद आप लोगों को लर्न भी करना रहेगा। और जल्द ही मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, खुश रहिए, टाटा।